और चलिए एक बार फिर से अब रुख करते हैं उस खबर का जिस पर आज दिन भर गहमा गहमी रहने वाली है। दरअसल झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और आज इस सत्र का आखिरी दिन है। हमारे साथ सहयोगी अजय लाल जुड़ रहे हैं, सीधे उनके पास चलते हैं। अजय, जो तस्वीरें पिछले दिनों जब से ये सत्र शुरू हुआ, बहुत छोटे समय का ये सत्र, लेकिन पिछले बाकी सारे दिनों में यही तस्वीर नजर आई, विपक्ष का हंगामा सदन के अंदर, सदन के बाहर, सत्ता का जवाब सदन के बाहर, सदन के अंदर, यही सब कुछ चलता रहा। हालांकि कुछ विधेयक भी पास कराएगा और सबसे अहम तो ये रहा कि जो स्थानीयता का है, नियोजन को लेकर जो विधेयक बिल लाया गया वो उन्नीस सौ बत्तीस आधारित खतियान जो लाया गया वो उसी फॉर्मेट में वापस लाया गया और सदन से पारित कराया गया, जिस पर विपक्ष ने सवाल खड़े किए हैं। लेकिन आज जब आखिरी दिन है, तस्वीर बदलने वाली नहीं है।
बिल्कुल आरती, आज भी विधानसभा में पूरी तरह से हंगामे के आसार हैं। ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूं कि पिछले तीन चार दिनों से जो कुछ हुआ इस सदन में वो पूरे झारखंड की जनता ने देखा। लेकिन सबसे अहम होता है कि जब कभी भी सत्र का सत्र जब इस चल, चालू स्थिति में होती है, चाहे वो शीतकालीन सत्र हो, बजट सत्र हो या फिर मानसून सत्र हो, सबसे अहम जिम्मेदारी होती है सरकार की, सत्ता पक्ष की, वो कि सदन को ऑर्डर में रखे। विपक्ष हंगामा करेगा, ये उनके धर्म में शामिल है, उनके कर्तव्यों में शामिल है। किसी न किसी मुद्दे को लेकर विधानसभा में हंगामे होते रहे हैं, लेकिन सबसे अहम होता है कि सदन में जो सत्र है उसको बेहतर तरीके से चलाने की जिम्मेदारी सत्ता पक्ष के लोगों की होती है। लेकिन कहीं ना कहीं जो बैठकें होती रही हैं और कई बार ऐसे मुद्दे भी आ जाते हैं जिसका इस सदन से कोई मतलब नहीं होता। आप धीरज साहू केस का मामला ले लें, इस सदन से उसको क्या मतलब है। धीरज साहू सी बी आई, धीरज साहू ने कहा है कि वो हिसाब देंगे पूरे मामले का। इस वक्त मैं विधानसभा के पुराने विधानसभा में परिसर में हूं, जहां पर बड़ी संख्या में विधायकों की गाड़ी आप देख पा रहे होंगे। पूरी तरह से हमसे अब से थोड़ी देर पहले हमने चाईबासा से विधायक दीपक बिरुआ से बातचीत की। उन्होंने कहा कि उन्होंने आठ सवाल सदन में डाले थे, लेकिन एक भी सवाल सदन में नहीं आ पाया, उसकी चर्चा नहीं हो पाई। तो इस तरह के विधायकों को मलाल है कि क्षेत्र की समस्या वो नहीं रख पाते। जब क्षेत्र की समस्या सदन में जब उठते तो उस पर बहस होती, उस पर प्रतिवाद होता, उस पर दावा होता, उस पर वादा होता, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। हमने विधायकों से अभी बातचीत करने की कोशिश की है, लेकिन तमाम लोग अभी सत्र के लिए निकलेंगे। तो आज भी पूरी तरह से हंगामे के आसार है आरती, इसमें कहीं से भी if but नहीं है।
चलिए, तो अब देखना होगा, अब तो आ, कुछ देर में सदन की कार्यवाही शुरू होगी और देखना होगा कि आज क्या तस्वीर बाकी दिनों से अलग रहती है या फिर वही नजारा आज भी देखने को मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए अजय।
बढ़ते हैं आगे। झारखंड विधानसभा का शीत सत्र चल रहा है, अंतिम दिन है आज। गैर सरकारी संकल्प के साथ सरकार सदन में अपना वक्तव्य देगी और ये सारी चीजें देखिए आज होने वाला है।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।